नमस्कार, बिहार योद्धा में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बिहार में बनने वाले विश्व की सबसे लंबी भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा की प्रतिमा। एक बात ध्यान रखिएगा कि शयन मुद्रा की प्रतिमा, लंबी मूर्ति आप बहुत देखे होंगे, सुने होंगे, लेकिन ये शयन मुद्रा में प्रतिमा है, तो इसके बारे में हम आज बात करेंगे। इससे आने वाले जो भी क्वेश्चंस होंगे, जो भी आगे आने वाले प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाएगा। देखिए, भगवान बुद्ध की ये बनने वाली जो प्रतिमा है bodhgaya में बनने जा रही है। bodhgaya के अम के अमवा गांव, अमवा गांव एक है bodhgaya में, वहाँ पर यह प्रतिमा बनने जा रही है। इस प्रतिमा का जो निर्माण है वह लगभग सौ फीट लंबी होगी, सौ फीट लंबी और तीस फीट ऊंची और चौबीस फीट चौड़ाई के साथ बनाई जा रही है। भगवान बुद्ध की प्रतिमा जो है यह शयन मुद्रा में होगी और विश्व में सबसे लंबी शयन मुद्रा की प्रतिमा होगी। इसे buddha इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन द्वारा बनाया जा रहा है। buddha इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन की जो नींव है दो हज़ार ग्यारह में रखी गई थी और उसी ने इसका निर्माण कराने का जिम्मा ले रखा है। सौ फीट लंबी यह मूर्ति जो है ऊंचाई के साथ जो है तीस फीट है, ऊंचाई तीस फीट है और लंबाई जो है शयन मुद्रा में ये है, तो इनकी जो लंबाई नापी गई है वो सौ फीट है। और इनका जो दायां हाथ है वो सिर पर टिकाए हुए हैं और एकदम शांत स्वभाव मुद्रा में, बाल घुंघराले, कानों में कुंडल, ओठों से एक मुस्कुराहट झलकता हुआ, आंखों में एकदम शांत स्वभाव और उसके साथ साथ जो इनका जो बायां हाथ है वो शरीर पर टिकाए हुए हैं। इसी तरह से जैसा कि मानो कि यह अब बोल पड़ेंगे। इनका जो शांत स्वभाव है यही लोगों को आकर्षित का केंद्र बनेगा, क्योंकि आगे आने वाले भविष्य में यह बहुत बड़ा पर्यटन के क्षेत्र में बिहार को एक नई ऊंचाइयों तक ले जाएगा। इसी तरह से आगे बात करते हैं कि कोलकाता के मशहूर मूर्तिकार मिंटू पॉल जी के द्वारा और उनके टीम के द्वारा इस प्रतिमा का निर्माण कराया जा रहा है, जो कि लगभग तीन वर्षों से यह निर्माण कार्य चल रहा है। इसका निर्माण कार्य का जो आरंभ हुआ था वो दो हज़ार उन्नीस में कराया गया था। इस मूर्ति के निर्माण में फाइबर ग्लास का उपयोग किया जाएगा जा रहा है, जो कि है ना आगे आने वाले फरवरी के दो हज़ार तेईस तक इसको विधिवत उद्घाटन कर दिया जाएगा। ऐसा पता चलता है कि भगवान बुद्ध ने शयन मुद्रा में ही अपने शिष्यों को अंतिम उपदेश दिए थे, इसीलिए इस मूर्ति का जो निर्माण है शयन मुद्रा में कराया जा रहा है। और बौद्ध धर्म वाले लोगों के लिए जो बुद्ध जयंती है वो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है, क्योंकि बुद्ध पूर्णिमा के दिन मनाया जाने वाला यह पर्व जो कि वैशाख पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, वैशाख माह के पूर्णिमा यानी कि शुक्ल पक्ष के अंतिम दिन यह मनाया जाता है। इसी दिन भगवान बुद्ध का जन्म जो कि लुम्बिनी में हुआ था और ज्ञान की प्राप्ति bodhgaya में हुआ था और महापरिनिर्वाण जो कि कुशीनगर यू पी में हुआ था। यह तीनों जो दिन है वो बौद्ध लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह वैशाख पूर्णिमा के दिन हुए थे।
जैसे ज्ञान की प्राप्ति, जन्म और महापरिनिर्वाण तीनों वैशाख पूर्णिमा के दिन ही हुए थे। और bodhgaya की बात करें तो bodhgaya बौद्ध धर्म वाले लोगों के लिए बहुत ही पवित्र स्थल है। यहीं पर भगवान बुद्ध की ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और यहीं पर भगवान का महाबोधि मंदिर बनाया गया है। महाबोधि मंदिर के परिसर में ही एक पीपल का वृक्ष है, जिसे के नीचे ही भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जिसे अब महाबोधि वृक्ष के नाम से जाना जाता है। महाबोधि मंदिर यूनेस्को के द्वारा दो हज़ार दो में विश्व विरासत स्थल में शामिल कर लिया गया था। और महाबोधि मंदिर तब चर्चा में और ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि इसमें दो हज़ार तेरह में नौ सिलसिलेवार ढंग से बम ब्लास्ट हुए थे, जो कि देश के लिए अपूरणीय क्षति था।